पूरे हरियाना को राम राम मैं जब भी रिवाडी आता हूँ तो कितनी ही पुरानी यादे ताजा हो जाती है रिवाडी से मेरा रिस्ता कुछ अलग ही रहा है मैं जानता हूँ रिवाडी के लोग मोदी को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और अभी मेरे मित्र राव इंद्र जी जी ने जैसे बताया मुक्यमंत्री मनोलाल जी ने जैसे बताया कि मैं 2013 में जब भारती जनता पार्टी ने मुझे पी एम के उमिद्वार के रुप में गोशित किया था तो मेरा पहला कारकम रिवाडी में हुआ था और उस समय जेवाडी ने 272 पार का आशिरवाद दिया था और आपका हुआ आशिरवाद सिद्धी बन गया अब लोग कह रहे हैं कि मैं फिर एक बार रिवाडी आया हूँ तो आपका आशिरवाद है अब की बार अब की बार अब की बार एंडिये सरकार चार सो पार साथियों लोग कंत्र में सीटों का महत्व तो है ही लेकिन मेरे लिए उसके साथ साथ जनता जनारदन का आशिरवाद के मेरे लिए बहुत बड़ी पूंजी है आज पुरी दुनिया में भारत नई उंचाई पर पहुँचा है तो ये आप सब के आशिरवाद के कारण ये आप के आशिरवाद का कमाल है मैं कल ही दो देशों की यात्रा के बार देर रात हिंदुस्तान लोटा हूँ UAE और कतर में जिस परकार का आज भारत को सम्मान मिलता है हर कोने से भारत को सुबकामनाई मिलती है वो सम्मान सिर्ब मोदी का नहीं है वो सम्मान हर भारतिय का है आप सबका है भारत ने G20 का सफल सम्मेलन किया तो ये आपके आशिरवात से हुआ भारत का तिरंगा चंद्रमा पर वहां पहुँचा जहां कोई नहीं पहुँच सका तो ये आपके आशिरवात से हुआ दस वर्षों में भारत ग्यारवे नंबर से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक महा सक्ति बना ये भी आपके आशिरवात से हुआ और अब मुझे अपने तीसरे टम में अब मुझे आने वाले सालों में भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक तांकत बनाने के लिए आपके आशिरवात चाहिए और अब मिए अब मुझे झाल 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 झाल